ना कोई ताकत, ना कोई अदावत और चाहिए पूरा सिस्टम ही क्यों ना चाहिए तेरे बोल पर अंकुष नहीं डाल सकते बोल किलाबाजाद है तेरे नौसकार बोल किलाबाजाद है तेरे माया विसार शर्बा आपको ये बात अटपटी नहीं लगती कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी और देश के ग्रह मंत्री आमित शाह मेघाले की सरकार यानि चुनाव से पहले चुनाव प्रचार में वहां की सरकार को देश की सबसे ज्यादा भरष्ट सरकार बताते हैं और आज जब शपत ग्रहंट समारो होता है सिर्विस लिये कि आपको मेखालय की सरकार में जगह चाहिए आज उनके शपट ग्रेंट समारो में खुद प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी पहुंच जाते हैं ये बाद आपको अटपटी नहीं लगती कहा गया प्रधान मंत्री मैं आपको याद दिलाना चाहूंगा कुछ दिनों पहले एक बहुत बड़ी राली हुई थी बिहार में और इस बात का इशारा तेजस्वी यादव पहले ही कर चुके थे सुनिए तेजस्वी ने उस वक्त क्या का आध ये लोग आएंगे फिर बोलेंगे फिर चापा मारो चापा मारो बगर बड़ा प्रश्ण क्या आरजेडी भारतिय जनता पार्टी के सामने नतमस्तक है CBI के सामने नतमस्तक है आपके स्क्रीन्स पर राबडी देवी और उनका बयान जिसमें उन्होंने कहा कि वो लोग हमें जितना भी परिशान कर लें हम उनके सामने जुकने को तयार नहीं है मैं आपको बतलाना चाहता हूँ कि विहार की पूर मुख्यवंतरी राबडी देवी ने दरसल कहा क्या वो हमें हजार बार परिशान करेंगे मगर हम जुकेंगे नहीं तो एक तरफ राबडी देवी का ये बयान मगर दूसरी तरफ लालू प्रसाद यादव की बेटी एक चेतावनी दे रही है वो क्या कह रही है दोस्तों सबसे पहले मैं पढ़के सुनाना चाहता हूँ और फिर फैसला आपको करना है आपके स्क्रीन्स पर ये हैं लालू प्रसाद यादव की बेटी रोहनी आचारय का बयान वो कह रही है पापा यानि लालू प्रसाद यादव को लगतार परिशान किया जा रहा है अगर उन्हीं कुछ हुआ तो मैं किसी को नहीं छोड़ूँगी पापा को तंग कर रहे हैं ये ठीक बात नहीं है ये सब याद रखा जाएगा समय बलवान होता है उसमें बड़ी ताकत होती है ये याद रखना होगा पापा को ये लोग तंग कर रहे हैं अगर उनके तंग करने के कारण उन्हें जरा भी परेशानी होगी तो तिल्ली की कुरसी हिला देंगे अब बरदाश्ट करने की सीमा जवाब दे रही है दोस्तों ये ना भूलें कि लालू प्रसाद यादव का जो स्वास्त है वो लगातार बिगड़ रहा है पिछले कुछ दिनों में लगातार ये ख़वरें सामने उभर कर आईं कि लालू प्रसाद यादव बहुत गंभीर हो गए हैं और बहुत चिंता जनक संकेत भी आएं अब जैसा कि मैंने अभी अभी आपको दिखाया रोहणी आचारे जो हैं ये ट्वीट कर रही है जिसमें वो ये कह रही हैं कि उनके पिता को परिशान किया जा रहा है आज मैं मोदी सरकार से एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि क्या लालू प्रसाद यादव को सिर्फ इसलिए परिशान किया जा रहा है क्योंकि वो कभी भारती जहनता पार्टी के सामने जुके नहीं आपको ये बात समझनी पड़ेगी कि लालू प्रसाद यादव से इनकी दुश्मनी आज की नहीं है याद कीजे लाल कृष्ण आडवानी की राम रत यात्रा ये राम रत यात्रा जहां जहां से गुजरी वहां तंगे हुए मगर जैसे ही ये राम रत यात्रा बिहार प्रवेश करने वाली थी तो उस वक्ड़ बिहार के मुख्यमंतरी लालू प्रसाद यादव थे लालू ने उस राम रत यात्रा को वहीं रोक दिया था और उनका क्या कहना था याद है न आपको उन्होंने कहा था कि जब मंदिर में घंटी बजाने वाला ही जिन्दा नहीं रहेगा तो मंदिर में पूजा अरशना कहां से होगी उन्होंने कह दिया कि मैं इस राज्ज के गरीब के साथ हूँ और किसी भी कीमत पर कानून व्यवस्था का उलंगन नहीं होगा और लालू प्रसाद यादव ने उस काम को इसलिए अंजाम दिया था कि अड़वानी जी की रामरत यात्रा जहां जहां से गुजर रही थी वहां दंगे हो रहे थे ये ना भूलें कि अड़वानी जी की रामरत यात्रा जब से शुरू होई थी और 1993 तक मुंबई बंधमाकों तक देश में अलग अलग घटनाओं में करीम तीन हजार लोग की मौत हुई थी इन्हें लालू प्रसाद यादव से ये दिक्कत है रोणी आचारे उसी बात का जिक्र करें मगर ये सवाल उठना लाजमी है कि क्या एक बीमार व्यक्ती को मोधी सरकार इस कदर परिशान करेगी खास कर तब जब मेगाले में हुए भ्रष्टाचार को लेकर आपने पल्टी मार ली इस तस्वीर को देखे फिर से इस तस्वीर को देखे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी कॉनराड संगमा के शपत ग्रहन समारों में मौझूद है जब की चुनाव प्रचार के दोरान पानी पी पी कर गाली दी जारी थे इंको और दूसी तरफ राबडी देवी पर दबिश लालू प्रसाद यादव को इस तरह से यातना देना जिस तरह से तेजस्वी यादव ने इस CBI RAID की भविश्वानी की थी उसी तरह से अरविंद के जिवाल बार-बार कहते रहे हैं कि मनीस सोधिया को गिरफतार किया जा सकता है और अब मनीस सोधिया गिरफत में है उन्हें कम से कम इस महिने जेल में रहना पड़ेगा याने की विपक्ष के नेताओं पर भारती जनता पार्टी की दबिश जारी है मगर भारती जनता पार्टी के दोहरे माबदंड की चर्शा कोई नहीं कर रहा है मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा मेगाले मेजब चुनाव प्रचार चल रहा था तब प्रधानमंतरी ने उस स्वक्ट की सरकार के बारे में, जिनके साथ आज वो मौझूद हैं, जिनके शपत ग्रेंड समारों में प्रधानमंतरी मौझूद थे, क्या कहा था प्रधानमंतरी सुनते हैं लेकिन आज जब यहां लोगों की बाते सुनता हूँ तो बहुत दूख होता है लोग कहते हैं कि पैसा लगा ही नहीं ना सड़के बनी ना स्कूल कॉलेज ना अस्पताल बने फिर वो पैसा गया कहां यहां का यूद कह रहा है कि यहां रोजगार के अउसरीनों ने खतम कर दिये हैं जो भरतियां होती है उनमें करप्सन है भाई भतीजावाद है यही नहीं दोस्तों अमिट्शा ने तो ये तक कहा था कि भाई मोदी जी पैसा भेशते में घाले को मगर बीच में ही कॉन्डराट संगमा जो हैं खेल कर देते हैं उनके शब्द क्या थे सुनते हैं मोदी जी सिर्फ आसाम को पैसा नहीं बेचते हैं मोदी जी ने ये सारा पैसा मेगालाई के लिए भी भेजा है मगर बीच में बीच में ये मेगालाई सरकार आती है मोदी जी जो भेजते हैं ये आप तक पहुँचने के लिए जो रास्ता है वो संगमा जी ने बंद कर दिया है मोदी जी की बेजे हुई सुविधाय आप तक पहुचती नहीं है एक बार सरकार बदल दो सारी की सारी सुविधाय आप लोगों तक पहुच जाएगी मित्रों मिलना चाहिए और नहीं मिलना चाहिए सुविधा आपको अब मैं आपसे पूछना चाहता हूँ दोस्तों, जो सरकार या जो प्रधानंत्री ये दावा करते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, क्या उनकी बात में विश्वास किया जा सकता है? यानि कि विपक्ष पर तो दबिश लगातार जारी है, विपक्ष पर आप लगातार हमला बोल रहे हैं, मगर दूसरी तरफ, खुद आप उनके साथ गल्बहियां डाल कर चल रहे हैं, जिन पर आप भष्टाचार के गंभीर आरोप लगा रहे थे, ऐसे में क्या वाकई प्रध है, वो जला हुआ, फुका हुआ ट्रांस्फॉर्मर है, जिसको उखाड फेको, ये कॉन्राड सांगमा जी की नपीपी के बारे में वक्तव थे, ये की सबसे भ्रष्ट, नंबर वन भ्रष्ट सरकार पूरे देश में हैं, और पैसा आने के बावजूद पैसा आगे नहीं प द्यक्षता में, इन सारे संगीन और गंभीर ब्रष्टाचार के मामलों की जाच करने के लिए मेगाले में, ये भाजपाद्यक्ष जेपी नडड़ा जी का वक्तव्य था, तो ब्रष्टाचार पर चुनाओ की कैम्पेंड के दोरान बोला जाएगा, लेकिन चुनाओ की गत सिविधी खतम होने के बाद, भरष्टाचारियों से ही गलबईयां, भरष्टाचारियों के साथ ही मिलकर सरकार बनाई जाएगी, ये असली चाल, चरित्र और चहरा है भारतिये जनता पार्टी का, और छुटबईये ने ताउने नहीं, इस देश के प्रधान मंत्री ने, इ ये कहा कि इनके खिलाफ जाच होनी चाहिए और अब उनी के साथ हाथ जोडने को तैयार खड़े हैं दो सीट लेकर, तो अगर ये पाखंड और ढोंग नहीं है तो और क्या, और ऐसा पाखंड और ढोंग ब्रष्टाचार पे हमने लगातार करनाटक में देखा है, हमने लग लगातार मधप्रदेश में देखा है, हमने लगातार Gowa में देखा है, लगातार उत्तर प्रदेश में देखा है, लेकिन अब समय आ गया है कि इस पर चरचा हो, इस पर बात उठे Kि कैसे ब्रष्टाचार पे बड़ी-बड़ी डिंगे हां की जाती हैं जब चुनाओ जजीरा पर एक रिपोर्ट आई थी दोस्तों, Reporters Collective की. इस रिपोर्ट में ये दावा किया गया था कि 2014 में Supreme Court का एक फैसला आया था, जिसमें उन्होंने 204 कोईला ब्लोक्स के आवंटन को रद्द कर दिया था. इन में से दो कोईला ब्लोक्स 2014 के Supreme Court के आदेश के बावजूद जब मोदी सरकार सत्ता में आती है तो वो दोनों कोईला ब्लोक्स एक बार फिर गौतम अडानी को दे दिये जाते हैं. Supreme Court के आदेश की अंदेखी करते हुए. यानि कि अलजजीरा की अगर इस रिपोर्ट पर विश्वास किया जाए तो मोदी सरकार ने Supreme Court की अवमानना की है क्योंकि Supreme Court का आदेश साफ था. उन्हों ने 204 कोईला ब्लोक्स के आवंटन को रद्द किया मगर नियमों में ट्वीक करके उनमें बदलाव लाकर उन्हें ट्विस्ट करके वो दो कोईला ब्लोक एक बार फिर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के परमित्र गौतम अडानी को मिल गए. मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ ऐसे में पुरानी सरकार की भरष्टाचार और मोदी सरकार के भरष्टाचार में क्या फर्ख हुआ? उल्टा अब तो हालात और भी बत्तर हैं अब तो अदालत के आदेश की अवमानना की जाती है और बात यहां नहीं रुकती. पहले जब तूजी घोटाला, कॉमन्द विल्द घोटाला यह तमाम घोटाले होते थे एक जबाने में बोफोर स्कैम इन तमाम मुद्दों पर उस स्वक्त का मीडिया सरकारों पर सवाल उठाता था यह पीसी बनते थे आज क्या हो रहा है? अडानी ग्रूप को लेकर राहूल गांधी संसद के अंदर बोलते हैं, जेपीसी की मांग करते हैं, उनके भाशन को अठारा जगा से हटा दिया जाता है, मगर जेपीसी की मांग खारिच कर दी जाती है याद कीजे दोस्तों, अभी एक ही हफ़ते में सुप्रीम कोट का फैसला आता है जिसमें उन्होंने अडानी मामले की दोहरी जाच के आदेश दिये थे एक सुप्रीम कोट ने अपनी समिती का एलान कर दिया है जिसकी जाच होगी और दूसरा सेभी भी इस मामले की जाच करेगा अब आप मुझे बताइए, जब सुप्रीम कोट इस मामले की दोहरी जाच के आदेश दे रहा है तो मोदी सेरकार जेपी सी की मांग को क्यों ठुकरा रही है यानि कि अडानी के मामले में ये लोग सुप्रीम कोट से भी बढ़ जाते हैं और ये ना भूलें कानून मंत्री केरंड रिजी जुहों या उपराश्पती जगदीब धंकर दोनों ही लगातार सुप्रीम कोट के जजों के खिलाब बोलते रहें जो अपने आप में कितनी बड़ी तरास्दी है दबाव बनाते रहते हैं और ऐसे में आप बताईए जब सरकार की तरफ से इसकदर दबाव होगा जब सुप्रीम कोट के आदेशों की अवमानना होगी अंदेखी होगी तो न्याय निश्पक्ष कैसे होगा मैं एक बार फिर अपने उस सवाल की तरफ जाना चाहूंगा कि जो सरकार ये दावा करती है ना खाऊंगा ना खाने दूंगा वो अपने वादों से कैसे पलड जाती है मेगालय की सरकार को आपने देश की सबसे भरष्ट सरकार बताया था अब आप उनके साथ गटबंदन कर रहे हैं सिर्फ दो हफते के समय में यानि कि दो हफते पहले आपने वो आरोप लगाया था या एक हफते पहले आपने वो आरोप लगाया था अब उनके साथ आप गटबंदन कर रहे हैं उनके शपत गरहन समारों में जा रहे हैं इन सवालों से मोधी सरकार नहीं बच सकती इसलिए जब आप मनी सिसोधिया पर कारवाई करते हैं या राबड़ी देवी पर कारवाई करते हैं तो आपकी विश्वसनियता पर सवाल उठेंगे और उठना लाजमी भी है आपका डरा हुआ पालतू मीडिया बेशक सवाल न उठाए मगर ये सवाल जरूर उठेंगे क्योंकि इस कारिक्रम का नाम है बोल के लब आज़ाद है तेरे अब इसार शर्मा को दीजे अजासत नमस्कार